हेलो साथियों मैं योगेश्तिवारी एक बार फिर आप सभी का अपनी परिवार अभ्योद एकेडमी में स्वागत करता हूँ इलहाबाद विश्विद्याले और उसे संबंधित कालेजों में अभी आनलाइन प्रक्रिया आवेदन चल रहा है और अगर कल की बात करें तो कल की लिए किसी लगबग सभी महा विद्यालेओं और ईलहाबाद विश्विद्याले में स्वाट कोटा को छोड़ कर सभी परवेश बंध है और संपी कालेज में भी कल की लिए कोई कटाफ नहीं जारी की गई है साव प्रताद मुखर्जी में आंलाइन प्रबीस प्रक्रिया चल रही है और कुछ कालेजों में टेलीफोनिक प्रक्रिया चल रही है एड़िसी इसोसरड च सिम्पी कालेज इलाहवाद बसुदल इन सभी कालेजों में इडमीशन या प्रबेस बंध है उसकल के लिए और बात करें लेटिस्ट कटाप की तो लेटिस्ट कटाप भी किसी भी नहीं जारी हुए एक भी कालेजों में जबकि स्पोर्ट कोटाप के अंदर गत आज भी बुला गया था इलाइबाद सुद्धेले में और कल भी पर त्रुस Ó है नुपतीन दिल लगतार महा पर आगे यह लएजंगी है और जू है कोर्सिश पोर्ट कोटा पर गछेंगीजों और कुछ कुछिन जैसे कि आप सभी ने पूचा है कि लल्बी की कटाफ कप तक आएगी अगर बात करें लल्बी के कटाफ की तो लल्बी की कटाफ जो है सेमपी कॉलेज में उससे पहले बात कर लेते हैं इलहाबाद विश्विद्याले में कितनी गई थी लल्बी की जो से वन फिप्टी की बीच में गई थी और जबकि सेमपी कालेज में भी मान की चलो इससे दस या पांच नंबर कमी होगा अगर इसकी बात करें तो सेमपी कालेज में यहां पर जहां तक उमीद है कि वन सिक्ष्टी फाइब के आसपास होने वाली पहली कटाफ और यहां पर ही होने वाली है पहली कटाफ जो आएगे तो यह सेमपी की कटाफ हुई और कब तक आयागी जहां तक लगता है कि यह लगबग फर्ष्ट भी का फर्वरी फर्वरी के पहले सप्ता हमें आनी चाहिए और यहां पर डोटल जो सीटें 300 सीटें सेमपी कालेज में जो फीज से 1800 कुछ रुपए लगता है और प्लस 100 रुपए इंरॉल्मेंट का लगता है जो की बात किये पिछले वीडियो में इसके बारे में बात किया है कितनी फीज यह 300 सीटें हैं तो इसके हिसाब से कटाफ अल्मौस्ट अगर गिरनी होगे तो काफी गिरती है 120 तक एडमीशन होता है और 120 तक लगबग 120-130 तक एडमीशन सेमपी कालेज में होता है तो उमीद रखी कि अगर 130 प्लस है 120 प्लस है तो उमीद है कि आपके एडमीशन किसी भी क सकता है है चांस बहुत जैदा है जने का 130 है तो अगर उस से कम है तो सीट की उपर करता है बच्चों की उपर करता है कितनी लोगमी सन anal Trump case नहीं लेते हैं इस अभी ंपर बिपड करता है कि कटाओ कितनी जाने तो ऊदिन कितनी रहने तो class कब चलेगा इनकी जैसी एड्मिशन समापत होता है उसके बाद आपको college जाना है college जाने अगर college में मिलता तो एक ID मिलेगी ID ID card मिलेगा आपको enrollment number मिलता है वहाँ पर enroll कराना होता है enrollment number दिया जाता है cmp college में आच यह जिस college में आप जाओ वहाँ पर मिलता है उसके बाद आपको सूचित किया जाएग डि fashion मतलब कबसे आपको टाइन टेबल दिया जाएगा जैसे के 2Just लिया का चल रहा है The class तो उसी प्रकार आपको भी Alternative देने के बाद King Revelation layer को सूचित किया जाएगा website पर आपको एमिद्सुमी कालेज में मिल जाएगी कब कबसे आपकी college या नोटिस जारी कि जाएगी कबसे आपकी कलासे चलेंगे उसके लिए आप जैसे student यहां पर column है, तो student corner में जाएगे Time Table पर जाएगे Time Table आपको वहां पर दिखाई देगा कि कब कब किसका किसका यहां पर Time Table पूरा लिखा तो यहां पर नर्ट बहुत शलो है इसलिए लेटर हो रहा है और यहां पर आ गया है कि तैंटेबल कहां साइन्स गृप का कभ है आडट्रूप का कभ है इसे बीस इसफले से संग्राइब पूर यह आपको ताइन डिखाई देगा तो आप यहां पर डाउनलोड करकर देख सकत होंगी अभी तक first year की कोई भी class around नहीं होगी हुई है जैसे के ललबी की बात में ते पिछल साल का है वी सारी किसका first year वालों का time table क्या था वो दिया गया है तो इसी प्रकार आपका भी time table यहां पर upload होगा तो आप यहां पर देख सकते हैं यह आलाइन क्लास कप से स्टार्ट होनी है उसके लिए आपको सिर्फ यहां पर आप उपर जाएंगे तो यहां पर CMP live दिख रहा है तो यहां पर क्लिक करेंगे हम पर क्लिक करने के बाद आप उको दूप कॉलम दिखाया देगा एक तो आपको दिखेगा वहां पर स्टूदेंड लॉगिन और एक दिखता है इस्टूदैंड लॉगिन और एक टीचर लाओगिन स्टूदैंट लॉगिन में जाएंगे वह में पर अपनी Internet login ी और पासवर्ड दियागे यह डालना है तो यहां पर लिखा गया इंस्ट्रक्शन में कि दिधिन फर्स लॉग इन पासवर्ड बोद दोनों के लिए आपको लॉग इन आइडी चाहे पासवर्ड हो वहाँ पर आपको इनुल्मेंट नंबर यूजय नंबर पीजय नंबर डालना है और उसके बाद जैसे लॉग इन करते हैं तो अपना पासवर्ड चेंज कर सकते हैं और अपनी इमेल आइडी और मोबाइल नंबर भी अपडेट कर सकते हैं अपने प्रोफाइल में और स्टुडेंस उडटन दियार क्लास एर पर टाइन डेबल के हिसाब से अपनी क्लास अटन करनी है यह आपको कैसे आनलाइन क्लास लेनी हैं सभी के बारे में जानकारी यहां पर आपको दी गई है तो आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें सेर करें अपने दोस्तों के साथ और एक बात जैसे आपको कोई भी समस्या हो कमेंड करिए कमेंड का उफ्तर या कमेंड में दिया जाएगा या वीडियो के माध्यम से दिया जाएग जो भी आपको doubt हो thank you for watching फिर मुलते हैं यह अंगले वीडियो में एक ने टॉपिक के साथ